हाय फ्रेंड्स, मेरा यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं Dream 11 IPL के बारे में बात करने जा रहा हूँ, उसका टीम प्रोवाइड करूँगा। जो मैच है यहाँ पर से Rajasthan Royals versus Kings XI Punjab के बीच, मैं दोनों टीम का ही अपडेट दे दूँगा। दोनों टीम काफ़ी अच्छा खेल खेल रहा है और काफ़ी अच्छा जो इंडियन प्लेयर्स है काफ़ी अच्छा बढ़िया फॉर्म में है। तो मैं लाइनअप दिखा देता हूँ। आज का जो प्रोबेबल इलेवन है, केएल राहुल फर्स्ट, मयंक अग्रवाल, दोनों मिलकर ओपनिंग करेंगे। काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है दोनों ही। यहाँ पर से क्रिस गेल अगर अच्छा हो गया है तो क्रिस गेल आज का मैच खेल सकता है। निकोलस पूरन भी खेल सकता है, कोई भी और, और खेल सकता है। अगर गाइस क्रिस गेल ठीक हो गया है तो क्रिस गेल ओपनिंग जरूर करेगा। मयंक अग्रवाल वन डाउन खेल सकता है। यहाँ पर से करुण नायर, सरफराज खान काफ़ी अच्छा, ग्लेन मैक्सवेल भी काफ़ी अच्छा है, जिमी नीशम भी काफ़ी अच्छा तगड़ा खिलाड़ी है, मुरुगन अश्विन पिछले मैच में काफ़ी अच्छा खेले थे, शेल्डन कॉटरेल का बॉलिंग ज़बरदस्त है, तीन विकेट लिए थे पिछले मैच में। रवि बिश्नोई जो यंग टैलेंट है काफ़ी अच्छा खेल रहा है, उभरता हुआ टैलेंट। मोहम्मद शमी का तो क्या बात, मोहम्मद शमी तो एकदम जाद फास्ट बॉलर का शहंशाह हो गया अब तो। हर मैच में मोहम्मद शमी तेज़ गेंद के साथ विकेट जरूर लेता है। तो पंजाब का मानना है पंजाब थोड़ा सा बेटर है आज। राजस्थान का जो playing 11 है, यशस्वी जायसवाल काफ़ी अच्छा खिलाड़ी, यंग खिलाड़ी है, बॉल भी कर सकता है लेकिन बॉल नहीं कराता है यशस्वी जायसवाल के लिए। आज जॉश बटलर मैच खेलने उतरेगा, तो जॉश बटलर काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है, लेकिन जो पिछले जो ऑस्ट्रेलियन सीरीज़ है वनडे में अच्छा नहीं कर पाए, लेकिन टी ट्वेंटी में काफ़ी अच्छा खेले हैं। मैं जॉश बटलर को खेल भी आ, अगर लाइनअप में होगा तो लाइनअप चेंज होने के बाद मैं चेंज कर दूंगा, ले सकता हूँ अगर बैटिंग पे आगे आए और टॉस जीतने के बाद राजस्थान। फिर यहाँ पर से संजू सैमसन को मेरे टीम में पिक करूँगा, काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है। फिर स्टीव स्मिथ काफ़ी अच्छा कैप्टन का रोल निभाएगा। रॉबिन उथप्पा है, राहुल तेवाटिया बॉलिंग में काफ़ी अच्छा लाजवाब बॉल किए थे चेन्नई के विरुद्ध। टॉम कुरान काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है, रिहान पराग काफ़ी अच्छा है, श्रेयस गोपाल काफ़ी अच्छा बॉलर है। यहाँ पर से जोफ्रा आर्चर और जयदेव उनादकट। जयदेव उनादकट का थोड़ा मार पड़े चेन्नई के विरुद्ध। जोफ्रा आर्चर काफ़ी अच्छा बॉल किए थे, गोपाल भी काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है। तो ये रहेगा प्रोबेबल इलेवन जो राजस्थान रॉयल्स का। अब मैं टीम देने जा रहा हूँ Rajasthan Royals versus Kings XI Punjab के। विकेट कीपर का जो ऑप्शन रहेगा वो ऑप्शन पे केएल राहुल को मेरे टीम में पिक करूँगा। काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है केएल राहुल, मैं उनको मेरे टीम में पिक करूँगा। ये कैप्टन इन द फ्रंट, जब एक कैप्टन फ्रंट पे आकर खेलता है ना, तब एक टीम उभर के आ रहा है। 2016 में क्या हुआ था, विराट कोहली काफ़ी अच्छा खेले इसलिए फाइनल तक ले गए। जब विराट कोहली का फॉर्म डाउन हुआ है, बेंगलोर का भी डाउन हुआ है। जब कैप्टन का असली रोल मॉडल होता है एक टीम में, जो के एल राहुल काफ़ी अच्छा फॉर्म पे वो दिखा रहा है। फिर यहाँ पर से संजू सैमसन को मेरे टीम में पिक करूँगा। पिछले मैच में काफ़ी अच्छा खेल खेल रहा है, खेले थे और आज का मैच भी काफ़ी अच्छा खेलने का संभावना है। फिर यहाँ पर से निकोलस पूरन आपके आप ले सकते हो, यहाँ पर से आप बटलर को ले सकते हो, मैंने नहीं लिया है। अगर टॉस के जीतने के बाद राजस्थान आगे बैटिंग करने आए तो मैं जॉस बटलर को ज़रूर पिक करूँगा। बैटिंग सेक्शन पे मैं यहाँ पर से पिक करूँगा स्टीव स्मिथ को, काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है अपनी टीम का, कैप्टन लाजवाब है। फिर यहाँ पर से मयंक अग्रवाल को मेरे टीम में पिक करूँगा, काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है, ओपनिंग कर सकता है। और यहाँ पर से मैं, मेरा जो मानना है, मैं यहाँ पर से रॉबिन उथप्पा और यशस्वी जायसवाल किसी एक के साथ जा सकता हूँ। मेरा मानना है यशस्वी जायसवाल थोड़ा सा बेटर है। आप चाहते हो तो रॉबिन उथप्पा को ले सकते हो, लेकिन मैं यंग टैलेंट के ऊपर विश्वास रखता हूँ। आप यहाँ पर से रॉबिन उथप्पा को ले सकते हो। मैं फाइनल अपडेट टीम मेरा टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप करुण नायर को ले सकते हो, काफ़ी एक्सपीरियंस खिलाड़ी है अपनी टीम का। सरफराज खान को भी ले सकते हो। फिर यहाँ पर से ऑलराउंडर का जो सेक्शन आएगा, और एक नाम भूल गया मैं, क्रिस गेल, अगर लाइनअप में होगा ज़रूर मैं पिक करूँगा। काफ़ी दिनों का बाद देखना चाहता हूँ गेल स्टॉर्म। ऑलराउंडर सेक्शन पे मैं यहाँ पर से सिर्फ एक ही खिलाड़ी को पिक करूँगा, मैक्सवेल, जो काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है। और यहाँ पर से मैं पिक करूँगा राहुल तेवाटिया को, बीच में आके एक दो विकेट झटकाने का क्षमता है उनमें।
यहाँ पर से आप रियान पराग है और जिमी निशम है, आप जिमी निशम को एक बार ट्राई करके देख सकते हो। बॉलिंग सेक्शन पे मैं यहाँ पर से पिक करूँगा मोहम्मद शमी को, काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है, काफ़ी अच्छा बॉलर है, विकेट टेकर है अपने टीम का। जोफ्रा आर्चर को मेरे टीम में पिक करूंगा, काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है जोफ्रा आर्चर। फिर यहाँ पर से शेल्डन कॉटरेल को मेरे टीम में पिक करूंगा। पंजाब का बॉलिंग बैटिंग और टोटल ऑल में सक्सेस मिला है काफ़ी दिनों बाद। यहाँ पर से पिक करूंगा रवि बिश्नोई को, यंग टैलेंट है, मैं यंग टैलेंट पे विश्वास कर रखता हूँ। आप चाहते तो यहाँ पर से काफ़ी सारे ये है, मुरुगन अश्विन को ले सकते हो, काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर से आप जयदेव उनादकट तो ले सकते हो, काफ़ी एक्सपीरियंस बॉलर है। यहाँ पर से आप टॉम कुरान को भी ले सकते हो, वो भी काफ़ी अच्छा है, आप ले सकते हो, आपका खुद का चॉइस है। ये रहेगा मेरा फाइनल टीम गाइस। अगर कोई चेंज हो जाएगा मैं फाइनल अपडेट दे दूंगा टेलीग्राम पे। आज के लिए यहाँ पर ही कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेते हो। मैं यहाँ पर से राहुल को मेरे टीम में कैप्टन बनाऊंगा, स्टीव स्मिथ को मेरे टीम में वाइस कैप्टन बनाऊंगा। सभी मन, सभी का मन में एक क्वेश्चन आएगा जो संजू सैमसन का आप क्यों वाइस कैप्टन या कैप्टन का पोजीशन नहीं दिया हूँ, क्योंकि संजू सैमसन काफ़ी अच्छा खिलाड़ी है, लेकिन डेली उनका जो बैटिंग का स्टैट है, मेरा मानना है डेली वो बंदा उतना अच्छा फॉर्म नहीं दिखा पाएगा। एक दिन हो जाएगा, दो दिन हो जाएगा, तीसरे दिन, लेकिन ये स्टीव स्मिथ जो खिलाड़ी है ये आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन का हर अदा निभाएगा। इसको आउट करना काफ़ी टफ है, तो इसको मैं वाइस कैप्टन के पोजीशन दिया हूँ। दूसरा कैप्टन और वाइस कैप्टन का चॉइस संजू सैमसन, मैक्सवेल। आप ग्रैंड लीग में जाओ तो गाइस आप मोहम्मद शमी को कैप्टन जरूर बनाए ग्रैंड लीग में और वाइस कैप्टन कॉटरेल को बनाए, ये मेरा मानना है। आज के लिए यहाँ पर ही फ्रेंड्स, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कुछ जानने के लिए ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं कमेंट का रिप्लाई दे दूंगा। और किसी भी प्लेयर को मैंने छोटा नहीं किया है, सिर्फ मैं विश्वास रखता हूँ यंग प्लेयर पे। और।
মালিক টাকা পাঠাইছে নাকি?